Khabren ab tak, powered by Fly Appearance, the journey beyond your imagination. नमस्कार, मैं ज्योति श्रीवास्तव, आप सभी का स्वागत है खबरें अब तक में। खबरें अब तक में आज बात होगी लोकसभा में ओम बिरला और अभिषेक बनर्जी के बीच हुई नोकझोंक की, UP Police भर्ती परीक्षा को लेकर योगी के बनाए गए खास प्लान की और योगी केशव के बीच बड़ी अंतर्कलह की। साथ ही आज की सभी मुख्य घटनाओं पर चर्चा करेंगे विस्तार से, लेकिन उससे पहले एक नजर डाल लेते हैं आज की हेडलाइंस पर।
बदले गए राष्ट्रपति भवन के दो हॉल के नाम, प्रियंका गांधी ने किया शहंशाह वाला तंज। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति भवन के दरबार हॉल और अशोक हॉल का नाम बदलने का आदेश जारी किया है। अब इन्हें गणतंत्र मंडप और अशोक मंडप के नाम से जाना जाएगा। वहीं राष्ट्रपति भवन की ओर से जारी किए गए इस आदेश पर कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने तंज कसा है। प्रियंका ने कहा है कि भले ही यहां दरबार की कोई अवधारणा नहीं है, लेकिन शहंशाह की अवधारणा है। कुलदीप बिश्नोई ने की pm modi से मुलाकात, पत्नी, बेटा और पुत्रवधू रही मौजूद। हिसार के भाजपा के वरिष्ठ नेता कुलदीप बिश्नोई ने दिल्ली में pm modi से मुलाकात की है। इस दौरान उनके साथ धर्मपत्नी रेणुका बिश्नोई, बेटा विधायक भव्य बिश्नोई, साथ ही साथ पुत्रवधू मौजूद रही। मुंबई पुणे में आफत बनी बारिश, बचाव के लिए उतरी सेना। मुंबई, पुणे, ठाणे, पालघर सहित महाराष्ट्र के कई शहरों में भारी बारिश जारी है, जिसके चलते सड़कों से लेकर रेल ट्रैक तक पानी से लबालब हो चुके हैं। सीएम केजरीवाल को नहीं मिली राहत, सीबीआई मामले में आठ अगस्त तक बढ़ी न्यायिक हिरासत। दिल्ली आबकारी नीति से जुड़े सीबीआई मामले में राउज एवेन्यू कोर्ट ने arwind kejriwal की न्यायिक हिरासत आठ अगस्त तक बढ़ा दी। उन्हें तिहाड़ जेल से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पेश किया गया। शेयर बाजार में लगातार पांचवें दिन गिरावट, सेंसेक्स एक सौ नौ अंक टूटा, निफ्टी में भी गिरावट। वैश्विक बाजारों में नरमी के रुख के बीच स्थानीय शेयर बाजार गुरुवार को लगातार पांचवें कारोबारी सत्र में गिरावट के साथ बंद हुए। सेंसेक्स एक सौ नौ अंक की गिरावट के साथ अस्सी हजार उनतालीस अंक पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी भी सात अंक गिरकर चौबीस हजार चार सौ छह अंक पर आया।
तो ये थी आज की हेडलाइंस, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको आज की वायरल वीडियो से रूबरू करा देते हैं। मुंबई के अटल सेतु से एक शख्स ने समंदर में कूदकर आत्महत्या कर ली। इस घटना का वीडियो वायरल हो रहा है। घटना चौबीस जुलाई के दोपहर की है। पूरी वारदात सी सी टी वी में कैद हो गई। पहले आप ये वीडियो देखिए।
Video में देखा जा सकता है कि कैसे शख्स सेतु पर कार रोकता है और फिर सेतु पर चढ़ जाता है और समंदर में छलांग लगा देता है। सुसाइड करने वाला अड़तीस साल का मृतक मुंबई के डोंबिवली का रहने वाला था। नहवा शेवा पुलिस मामले में घटना की जांच में जुटी है। पुलिस सूत्रों के अनुसार आत्महत्या से पहले उसने अपनी पत्नी और बच्ची से बात की थी, मगर किसी को अंदाजा नहीं था कि वह खुद की जान लेने वाला है। बता दें कि मुंबई के अटल सेतु से कूदकर आत्महत्या करने का ये दूसरा मामला है। इससे पहले इसी साल बीस मार्च को ठाणे की एक महिला डॉक्टर ने भी अटल सेतु से कूदकर आत्महत्या कर ली थी। फिलहाल खबरें अब तक में करते हैं अपनी पहली खबर के बारे में जिक्र। लोकसभा में बुधवार को बजट पर चर्चा के दौरान अध्यक्ष ओम बिरला और तृणमूल कांग्रेस के सदस्य और पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी के भतीजे अभिषेक बनर्जी के बीच कई बार तीखी नोकझोंक देखने को मिली, जिसका वीडियो भी सामने आया है। अभिषेक बनर्जी ने सत्ता पक्ष के सदस्यों से कहा कि अपनी कुर्सी की पेटी बांध कर रखिए, मौसम का मिजाज बिगड़ने वाला है। दरअसल अभिषेक बनर्जी अपने भाषण में शुरू से ही सरकार पर हमलावर रहे हैं और उन्होंने तीखे अंदाज में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman और बजट को निशाना बनाया है। जिस वक्त बनर्जी बोल रहे थे तब पीठासीन अधिकारी के तौर पर दिलीप सैकिया आसीन थे, लेकिन जब हंगामा बढ़ा तो बिरला आसन पर आ गए, जिसके बाद दोनों के बीच तीखी नोकझोंक देखने को मिली। आप भी देखिए।
Truth is, the Honorable Prime Minister is on borrowed time. You all are on borrowed time, mark my words. And I would like to end by saying, थोड़ा सब्र रखिए और कुर्सी का पीटी बांध लीजिए, मौसम बिगड़ने वाला है। Thank you, sir.
दरअसल तृणमूल कांग्रेस के सांसद अभिषेक बनर्जी ने चर्चा के दौरान दो हज़ार सोलह में की गई नोटबंदी का जिक्र किया, जिस पर स्पीकर ओम बिरला ने कहा कि माननीय सदस्य, आप वर्तमान बजट पर बात करें, क्योंकि दो हज़ार सोलह के बाद तो काफी समय निकल गया। इसके बाद अभिषेक बनर्जी ने कहा कि कोई पूर्व पीएम जवाहरलाल नेहरू की बात बोलेगा तो आप कुछ नहीं कहेंगे, और मैं दो हज़ार सोलह की नोटबंदी की बात कर रहा हूं तो आप कह रहे हैं कि वर्तमान बजट पर बोलिए। सुनिए।
Counterfeit notes increased by ten point seven percent in twenty-two, with fake five hundred rupees note rising to hundred and one point nine three percent and two thousand rupees note by fifty-four percent.
सोलह के बाद तो उन्नीस में चुनाव हो गए।
Sadly, one thirty fellow Indians lost their lives due to heat and the strain of standing in long queues.
Falling victim to this eccentric decision. That's why we say E for eccentric. Now I come to the last letter. Sir, T.
माननीय सदस्य please, माननीय सदस्य आप माननीय सदस्य आप वर्तमान बजट पे बोले, दो हज़ार सोलह के बाद तो दो हज़ार उन्नीस निकल गया।
T for tragedy. Sir, T for tragedy. Sir, मैं सर बच
जवाहरलाल नेहरू का बात लोग बोलेगा, बस जवाहरलाल नेहरू का बात लोग बोलेगा,
सर सर कोई कोई साठ साल पहले कोई साठ साल पहले कोई साठ साल पहले जवाहरलाल नेहरू का बात करेगा, दूसरे नेताओं का बात करेगा, तब आप कुछ नहीं बोलेंगे। मैं पांच साल पहले का डिमोनेटाइजेशन का बात करूंगा तो आप कहेंगे भाई वर्तमान इशू पे बोलिए।
सब बोलते हैं, सब बोलते हैं
सर, ये पक्षपात नहीं चलेगा सर।
बजट पे, बजट पे, बजट पे
मैं बजट पे ही बोल रहा हूं। जब जब विप्लव देव बोल रहा था तब सौ साल पुराना बात कर रहा था, पचास साल पुराना इमरजेंसी का बात कर रहा था, तब आप चुप थे।
आप बोलिए।
और अब मैं डिमोनेटाइजेशन का बात कर रहा हूं, आपको चुप रहे।
नहीं माननीय सदस्य प्लीज नो, आप बोलिए अपनी बात पे।
वाह वाह सर वाह। T for tragedy.
बता दें, इससे पहले अभिषेक बनर्जी ने अपने संबोधन में बजट को लेकर नरेंद्र मोदी सरकार पर निशाना साधा, जिस पर सत्ता पक्ष विशेषकर बंगाल के बीजेपी सांसदों की ओर से प्रतिक्रिया आई, जिसके बाद अभिषेक बनर्जी ने भी सरकार को आड़े हाथों ले लिया और इस दौरान उनकी बहस अध्यक्ष ओम बिरला से हो गई। खैर चलिए, इसी के साथ खबरें अब तक में बढ़ते हैं अपनी अगली खबर की ओर। इन दिनों paper leak होना आम बात हो गई है। परीक्षा होने से पहले ही उसका paper leak हो जाता है, जिसके चलते paper leak के मुद्दे पर पूरे देश में बवाल मचा हुआ है। मामले से जुड़े हर रोज नए नए खुलासे हो रहे हैं। देश भर में प्रदर्शन किया जा रहा है। कोर्ट में कई याचिकाएं डाली गई हैं, कईयों की गिरफ्तारियां भी हुई हैं। वहीं उत्तर प्रदेश में भी हुई पुलिस भर्ती परीक्षा में paper leak का मामला सामने आया था, जिसके बाद परीक्षा रद्द कर दी गई थी और यूपी सरकार ने छह महीने बाद दोबारा परीक्षा कराने का निर्देश दिया था, जिसकी तारीखों का ऐलान हो गया है। जी हां, यूपी सरकार ने पुलिस भर्ती परीक्षा के री एग्जाम की तिथि घोषित कर दी है। इसी के साथ सरकार ने इस बार paper leak माफियाओं पर शिकंजा कसने के लिए कड़ा कदम भी उठाया है। आइए जानते हैं।
उत्तर प्रदेश में एक बार फिर पुलिस भर्ती परीक्षा की तैयारियों को शुरू कर दिया गया है। सत्रह और अठारह फरवरी को हुई परीक्षा का paper leak होने के बाद यूपी सरकार पर सवाल उठे थे। लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस में paper leak का मुद्दा गहराया। योगी सरकार से लेकर मोदी सरकार तक पर सवाल उठे। युवाओं के बीच paper leak का मुद्दा आक्रोश के तौर पर गहराया। असर चुनाव परिणाम में भी दिखा। भाजपा को लोकसभा चुनाव के दौरान यूपी में भारी नुकसान झेलना पड़ा। दो हज़ार उन्नीस में बासठ सीट पर जीती भाजपा महज तैंतीस सीटें जीत पाई। अब योगी आदित्यनाथ सरकार एक बार फिर पुलिस भर्ती परीक्षा का आयोजन करने जा रही है।
पांच चरणों में होने जा रही परीक्षा को लेकर चर्चा का बाजार गर्मा गया है। पुलिस भर्ती परीक्षा की तिथियों का ऐलान किया गया है। यूपी में साठ हजार दो सौ चौवालीस कांस्टेबल पदों के लिए होने वाली UP Police कांस्टेबल भर्ती परीक्षा इस बार तेईस, चौबीस, पच्चीस, तीस और इकतीस अगस्त को ये परीक्षा होगी। पांच चरणों में होने वाली परीक्षा के दौरान यूपी सरकार नकल माफियाओं के खिलाफ सख्त नजर रखेगी। इस परीक्षा के जरिए योगी सरकार की कोशिश युवाओं के बीच सरकार की छवि को बेहतर बनाने की होगी। सिपाही भर्ती के शेड्यूल को जारी किए जाने के बाद इसको लेकर चर्चा का बाजार गर्मा गया है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने नकल विरोधी कानून के खिलाफ कड़ा एक्शन लिया है। एक जुलाई से प्रदेश में इस संबंध में अध्यादेश जारी किया गया है। इसी कानून के दायरे में अब सिपाही भर्ती परीक्षा को पूरा कराया जाएगा। इस बार परीक्षा को स्वच्छ और नकल मुक्त माहौल में परीक्षा कराने की पूरी योजना है। इस बार परीक्षा में paper leak के को रोकने के लिए कड़े कदम उठाए जा रहे हैं। वहीं इस बार परीक्षा शासकीय संस्थानों में होगी, निजी कॉलेजों में इस बार परीक्षा केंद्र नहीं बनाए जाएंगे। इस बारे में आदेश जारी किया गया है। पिछली बार परीक्षा केंद्र निजी संस्थानों में भी बनाए गए हैं। अब आपको बता दें कि सरकार ने paper leak जैसी स्थिति को रोकने के लिए गहनता से हर स्टेप को उठाए जाने की बात कही। इस बार परीक्षा बिना लीकेज के होगा। परीक्षा केंद्रों पर एस टी एफ को लगाया जाएगा। परीक्षा केंद्र और कक्ष में सी सी टी वी लगाए जाएंगे। इसके अलावा अभ्यर्थियों का फिंगरप्रिंट वेरिफिकेशन एक जुलाई से लागू नकल विरोधी कानून इस परीक्षा पर लागू होगा। परीक्षा की स्वच्छता को प्रभावित करने वाले इस कानून के तहत कार्रवाई के दायरे में आएंगे।
जाहिर है यूपी में सिपाही भर्ती परीक्षा को लेकर सीएम योगी आदित्यनाथ ने पहले ही निर्देश जारी किए थे। paper leak मामले के बाद सीएम योगी ने परीक्षा को रद्द करते हुए छह माह में पुनः परीक्षा के आदेश दिए थे। UP Police भर्ती बोर्ड ने अब तैयारियों को पूरा करा लिया है। छह माह में ही पुनर्परीक्षा कराई जा रही है। सरकार, प्रशासन और भर्ती बोर्ड की ओर से इस बार पेपर लीकेज को रोकने के लिए ठोस कदम उठाए गए हैं। सीएम योगी ने साफ कहा है कि युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ करने वाले नहीं बचेंगे। अगर कोई भी इस परीक्षा को प्रभावित करने की कोशिश करेगा तो उन पर बुलडोजर एक्शन तय माना जा रहा है। खैर, बढ़ते हैं अपनी अगली खबर की ओर। आज के समय में सीएम योगी आदित्यनाथ की तकलीफें लगातार बढ़ती जा रही हैं। जिस सीएम योगी के एक आदेश पर नेता सीधे नतमस्तक हो जाते थे, वही नेता और वही साथी अब बगावत पर उतरने लगे हैं। लोकसभा चुनाव में बीजेपी यूपी में जरा कमजोर क्या पड़ी, सीएम योगी की दशा ही बदल गई। कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री योगी सत्ताईस जुलाई को भाजपा आलाकमान यानी कि मोदी शाह से दिल्ली में मिलकर अपनी तकलीफों की जानकारी देंगे।
यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य लंबे समय से योगी से टक्कर ले रहे हैं, लेकिन अब इसमें तेजी आ गई है। हाल ही में उनसे कई ओबीसी विधायकों ने मुलाकात की। योगी विरोधी माने जाने वाले मंत्री ओम प्रकाश राजभर और निषाद पार्टी के अध्यक्ष संजय निषाद ने हाल ही में मौर्य से मुलाकात की। संकेत ये हैं कि भाजपा के अंदर और भाजपा के सहयोगी पार्टी के ओबीसी नेता मौर्य के नेतृत्व में योगी के खिलाफ मोर्चा खोलने के लिए तैयार हैं। इन्हीं हालात में दो विधायकों के बयान महत्वपूर्ण माने जा रहे हैं और वो बयान क्या है, देखिए इस रिपोर्ट में।
यूपी में भाजपा की आपसी लड़ाई अब सार्वजनिक हो गई है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के सामने भाजपा के विधायक बोलने की हिम्मत तक नहीं कर पाते थे, लेकिन अब वो खुलकर बोल रहे हैं। योगी को लेकर भाजपा में असंतोष बढ़ता जा रहा है। जी हां, चौरी चौरा के विधायक श्रवण कुमार निषाद ने अपनी सुरक्षा हटाने का आरोप योगी आदित्यनाथ सरकार पर लगाया है। विधायक निषाद बीजेपी के सहयोगी निषाद पार्टी के अध्यक्ष संजय निषाद के बेटे हैं। जूनियर निषाद ने अपने फेसबुक पेज पर एक पोस्ट में लिखा, दो मौकों पर मुझे जान से मारने की धमकी मिलने के बाद भी मेरी सुरक्षा क्यों हटा ली गई। श्रवण निषाद ने एक प्रेस बयान भी जारी किया, जिसमें उन्होंने कहा कि जेल में बंद किसी व्यक्ति से जान से मारने की धमकी मिलने के बाद उन्हें पुलिस सुरक्षा आवंटित की गई थी, लेकिन प्रशासन ने मनमाने ढंग से उनके सुरक्षा गार्ड को हटा दिया। उन्होंने कहा, निषाद समुदाय के कई नेताओं की हत्या कर दी गई, चाहे वो जमुना निषाद हो, दर्जनों अन्य निषाद नेता हो या हाल ही में बिहार में निषाद समुदाय के नेता मुकेश सहनी के पिता की हत्या हो। इसके बावजूद सरकार और प्रशासन मेरी सुरक्षा हटा रही है और मनमाना रवैया अपना रही है। जिला प्रशासन मेरे खिलाफ साजिश रच रहा है। इतना ही नहीं, गोरखपुर जिले के एक और विधायक ने भी मोर्चा खोल रखा है। कैंपियरगंज से विधायक फतेह बहादुर सिंह ने आरोप लगाया है कि गोरखपुर पुलिस उन्हें जान से मारने की धमकी पर कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। सिंह ने आदित्यनाथ और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को पत्र लिखकर उनकी हत्या की कथित साजिश की ओर ध्यान आकर्षित किया। उन्होंने उनसे हस्तक्षेप की मांग की। यहां बताना जरूरी है कि गोरखपुर चूंकि सीएम का गृह जनपद है तो पुलिस वहां पर दूसरे हिसाब से काम करती है। पूर्व मंत्री और सात बार विधायक रहे फतेह बहादुर सिंह यूपी के पूर्व सीएम वीर बहादुर सिंह के बेटे हैं। उन्होंने आरोप लगाया है कि भाजपा एक भाजपा कार्यकर्ता जो भाजपा जिला पंचायत सदस्य का बेटा था ने एक शूटर को उनकी हत्या की सुपारी देने के लिए पांच करोड़ रुपए एकत्रित किए थे। सिंह ने पुलिस पर उनकी हत्या की साजिश रचने के आरोपी व्यक्ति के साथ मिली भगत के कारण उनकी शिकायत पर कार्रवाई नहीं करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा, जो लोग मेरे खिलाफ चुनाव लड़ना चाहते हैं उन्हें लगता है कि जब तक मैं जिंदा हूं मैं जीतता रहूंगा। कहीं ना कहीं प्रशासनिक चूक हुई है कि कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है। दोनों विधायकों के आरोप इसलिए गंभीर हैं क्योंकि दोनों मामले गोरखपुर से संबंधित हैं, जहां की पुलिस इस समय हाई अलर्ट पर रहती है। संयोग से गृह विभाग भी योगी आदित्यनाथ के पास है, यानी इन दोनों विधायकों के मामले में योगी के बतौर मंत्री और सीएम जवाबदेही बनती है, लेकिन उन्होंने इन आरोपों पर कोई सफाई नहीं दी है।
सार्वजनिक रूप से अपनी असुरक्षा या अपने आरोपों की विश्वसनीयता के बारे में बात करने के पीछे दोनों विधायकों की मंशा जो भी हो, ये घटनाएं सीएम की छवि को कमजोर कर रही हैं। दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव में अपने खराब प्रदर्शन के बाद भाजपा आंतरिक मंथन में है। ऐसे में दो विधायकों और प्रशासन से जुड़ा ताजा विवाद योगी की परेशानी बढ़ाने वाला ही कहा जाएगा। इसलिए जब केशव प्रसाद मौर्य ने संजय निषाद के साथ एक दिन पहले जो मीटिंग करके फोटो एक्स पर डाला था वो महत्वपूर्ण है और उसी से पता चलता है कि यूपी भाजपा में उठापटक तेज हो गई है। फिलहाल इन खबरों के अलावा एक नजर आज की उन खबरों पर भी डाल लेते हैं जो पूरे दिन चर्चा का विषय बनी रही। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने गुरुवार को बड़ा फैसला लेते हुए राष्ट्रपति भवन के दो महत्वपूर्ण हॉलों का नाम बदल दिया है। राष्ट्रपति मुर्मू ने दरबार हॉल का नाम बदलकर गणतंत्र मंडप और अशोक हॉल का नाम बदलकर अशोक मंडप रखा है। वहीं मुख्तार अंसारी के विधायक बेटे अब्बास अंसारी की जमानत अर्जी पर सुप्रीम कोर्ट ने यूपी सरकार को नोटिस भेजा है। वहीं दिल्ली आबकारी नीति से जुड़े सीबीआई मामले में राउज एवेन्यू कोर्ट ने arwind kejriwal की न्यायिक हिरासत आठ अगस्त तक बढ़ाई है। उन्हें तिहाड़ जेल से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पेश किया गया। वहीं रेत आर्टिस्ट सुदर्शन पटनायक ने दिल्ली में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की। वहीं गुजरात के साबरकांठा जिले में भारी बारिश के चलते एक बड़ा हादसा हो गया। भारी बारिश की वजह से कच्चे मकान की दीवार ढह जाने से मकान में सो रहे मां बेटे की मौत हो गई। वहीं लोकसभा चुनाव के बाद से भाजपा में बैठकों का दौर जारी है। इस बीच दिल्ली में भाजपा मुख्यालय में प्रदेश संगठन महामंत्रियों की दो दिवसीय बैठक गुरुवार से शुरू हो गई। जानकारी के अनुसार इस बैठक में पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा और राष्ट्रीय संगठन महामंत्री बी एल संतोष मौजूद रहे। इसके अलावा सभी प्रदेशों के संगठन महामंत्री भी बैठक में मौजूद रहे। वहीं दिल्ली के मुख्यमंत्री arwind kejriwal के सहयोगी विभव कुमार ने राज्यसभा सांसद स्वाति मालीवाल पर कथित हमले के मामले में जमानत देने से इनकार करने के दिल्ली उच्च न्यायालय के आदेश को चुनौती देते हुए सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है।
कुमार ने हाईकोर्ट के आदेश को चुनौती देते हुए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। ये तो थी हमारी आज की वो खबरें जो पूरे देश में काफी सुर्खियों का विषय बनी हुई हैं। लेकिन जाते जाते आपको एक और अहम मुद्दे से रूबरू करा देते हैं। मुंबई में बारिश हो रही है, वहां की सड़कें, गलियां, चौक चौबारे सब पानी में डूबे हुए हैं। मरीन ड्राइव की तो उफान मारता अरब सागर ही भिगो कर रखता है। लेकिन जलभराव होने पर मुंबई की हार्ट लाइन यानी लोकल ट्रेन बंद हो जाती है। बेस्ट बसों को भी चलने में दिक्कतें होती हैं। कई जगहों पर पानी में गाड़ियों के फंसे होने की तस्वीरें सामने आती हैं। ऐसा ही हाल दिल्ली का भी होता है। जरा सी बारिश में राष्ट्रीय राजधानी का दम घुटने लगता है। पर लंदन जैसे बड़े शहरों में ऐसा क्यों नहीं होता? वहां कौन से सुरखाब के पर लगे हैं? बता दें, अपर्याप्त ढांचागत व्यवस्था। दिल्ली और मुंबई दोनों ही बेहद प्राचीन और पर्याप्त ड्रेनेज सिस्टम से जूझ रहे हैं। ये सिस्टम ज्यादा बारिश की स्थिति को संभाल नहीं सकते, इसलिए गंभीर बाढ़ जैसी स्थिति पैदा होती है। हर बार बारिश में तीन चार बार जल जमाव और जलभराव होता है, क्योंकि सीवरेज सिस्टम काम नहीं कर पाते। जबकि लंदन में ये व्यवस्था बेहद शुरुआत से लागू है। ये लागू हो तो शहर सही मात्रा में पानी को संजो सके। साथ ही तेजी से शहरीकरण होने की वजह से पानी को सोखने वाले इलाके कम हो गए हैं। हरियाली वाली जगहों की कमी होती जा रही है। जलवायु परिवर्तन की वजह से बारिश ज्यादा तेजी से और कभी भी हो जाती है। इसलिए इन सब कमियों पर मौजूदा सरकार को काम करने की जरूरत है। खैर, आपकी इस मुद्दे पर क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तब तक मुझे दीजिए इजाजत। जाते जाते आपको छोड़ जाते हैं आज के सुविचार के साथ। नमस्कार। आज खुद को खुश रखना ही दुनिया का सबसे बड़ा संघर्ष बन गया है।